Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 4 January 2022 और 4 January 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current Affairs 2022 के क्वेश्चन बनते हैं, आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। चाय के प्याले के साथ आज 4 January 2022 की हमें करंट की बात करते हैं। तो 4 January को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। तो कौन सा दिवस मनाया जाता है? 4 January को विश्व ब्रेल दिवस। तो आज टुडे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 4 January का बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और इसके पास लगे Bell icon के घंटे को दबा लेना, ताकि हम जैसे ही आने वाली राजस्थान पुलिस के लिए आपके लिए राजस्थान जीके से संबंधित वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट करना। और पीडीएफ हमारी टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च कर लेना, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारी जो PRATAP CLASSES है उस यूट्यूब पर जाकर वहाँ सर्च करके हमारी प्ले लिस्ट बनी हुई है। तो उस प्ले लिस्ट में हमने कंप्यूटर से संबंधित, बाल विकास से संबंधित, Daily India current से संबंधित और अब राजस्थान क्या राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल राजस्थान जीके से हिस्ट्री मैंने शुरू की है। उसमें आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की कल मैंने 2 वीडियो उपलब्ध करवा दिए। आज मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा शाम 7:30 बजे राजस्थान की जनजातीय आंदोलन। तो उसके लिए प्ले लिस्ट बनी हुई है, वहां जाकर आप सारे वीडियो देख सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन शुरू की है? तो किस देश ने शुरू की है? वो की है चाइना ने। किसने? चाइना ने अभी देश की देश ने क्या है दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन शुरू की है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। जितने भी आपके भाई बंधु दोस्त हैं तो वीडियो को शेयर जरूर करना, शेयर करना ना भूलें। मुख्य तथ्य देखो, शंघाई ने दुनिया में सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क वाले शहर के रूप में अपनी रैंक बरकरार करते हुए 2 नई मेट्रो लाइनें खोली है। किसने? चाइना ने। क्या है, किस शहर में? शंघाई शहर में। और सबसे दुनिया में यह टॉप पर है। इसने क्या है 2 नई मेट्रो लाइनें खोली है। चीन ने शंघाई ने 2 नई मेट्रो लाइन ने खोली है। एक तो है लाइन 14, एक है लाइन 18 का। इसमें पहला चरण की शुरुआत की है। अब ये चाइना की बात है तो चाइना ने जो भी शुरू किया है उसमें देखो, एक तो चाइना ने विश्व रोबोटिक्स नवाचार का केंद्र बनने के लिए 5 वर्षीय योजना शुरू की है। ये कल ही मैंने बताया था कि रोबोटिक्स नवाचार का केंद्र बनने के लिए इसने क्या है 5 वर्षीय योजना किस देश ने शुरू की है? ये की है चाइना ने। एक चाइना ने देश में 5 मीटर रेजोल्यूशन के साथ नया कैमरा है जो उपग्रह वो भी लॉन्च किया है। किसने? चाइना ने। एक चाइना देश ने अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए सीजन 605 उपग्रह लॉन्च किया है। क्या किया है? अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए सीजन 605 उपग्रह लॉन्च किया है।
तो आपको इस तथ्य के साथ मैं ये भी लेके चलता हूँ ताकि आपको याद रहे। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य ने पेंशन भोगियों के भोगियों 2022 के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रणाली शुरू की है? तो किस राज्य ने की है? तो ये की है उड़ीसा ने। किसने? उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक ने, उन्होंने क्या है पेंशन भोगियों के लिए क्या है 2022 के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रणाली शुरू की है। मुख्य तथ्य देखो, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने राज्य सरकार के पेंशन भोगियों के लिए पहचान के सत्यापन और जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के लिए एक ऑनलाइन यह सेवा शुरू की है। जो पेंशन भोगी आते हैं ना, जो उनके लिए क्या है एक सत्यापन और जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के लिए क्या है ऑनलाइन ये सेवा शुरू की है। पटनायक ने कहा था कि डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र और डेयरी विकास की शुरुआत इनकी सरकार की पाँच टी और मो सरकार का पहल हिस्सा है। इसमें इसमें किसमें शुरुआत की है? एक तो पाँच टी और एक है मो सरकार। ये मो जो एक योजना है, मो जीवन योजना, जो सरकार पहल का हिस्सा है। अब उड़ीसा की बात है तो उड़ीसा ने क्या क्या किया है यहाँ देखो, एक तो उड़ीसा के तट से अग्नि पी मिसाइल का सफल परीक्षण हुआ है। उसके बाद में उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने सबसे लंबे पुल टी सेतु का उद्घाटन किया है और उड़ीसा ने एक प्रलय मिसाइल का भी सफल परीक्षण किया है। ये ये मैं अब आपको साथ साथ लेके चलूँगा करंट में ताकि आप इसका याद रहे और रिवीजन हो सके। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किसने पठन अभियान पढ़े भारत शुरू किया है? तो अभी किसने जो पठन अभियान है जो पढ़े भारत वो शुरू किया है? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। किसने? केंद्रीय शिक्षा मंत्री है धर्मेंद्र प्रधान ने अभी पठन अभियान पढ़े भारत शुरू किया है। मुख्य तथ्य देखो, केंद्रीय शिक्षा प्रधान धर्मेंद्र प्रधान ने सौ दिवसीय पठन अभियान पढ़े भारत यह योजना शुरू की है। सौ दिवसीय यह पठन अभियान है पढ़े भारत यह योजना केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने शुरू की है। सौ दिवसीय पठन अभियान का शुभारंभ राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप है। मतलब इसका है कि राष्ट्रीय जो शिक्षा नीति 2020 है उसके तहत ये योजना जो है भारत ने इसमें शुरू की गई है। पढ़े भारत अभियान बाल वाटिका में क्या है, कक्षा आठ तक पढ़ने वाले बच्चों पर केंद्रित होगा। किसे? कक्षा आठ तक पढ़ने वाले बच्चों पर केंद्रित होगा। और इस अभी की जो शुरुआत है वो एक जनवरी 2022 से और 10 अप्रैल 2022 तक, यानी कि 100 दिनों यानी कि 14 सप्ताह के लिए आयोजित किया जाएगा। कितने दिनों के लिए? 14 सप्ताह के लिए आयोजित किया जाएगा और 100 दिवसीय जो अभियान है और इसकी शुरुआत की है हमारे जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री है धर्मेंद्र प्रधान ने। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य ने वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए पहली इलेक्ट्रिक बोट बनी है? तो किस राज्य में तो वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए पहली इलेक्ट्रिक बोट बनी है? तो वो है केरल। केरल में अभी कोची कोची में क्या है वाटर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए क्या है पहली इलेक्ट्रिक बोट बनी है। मुख्य तथ्य देखो, केरल में कोची जल मेट्रो परियोजना के लिए एक निर्मित पहली बैटरी से चलने वाली इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक नाव कोची मेट्रो रेल लिमिटेड को सौंपी गई है।
और इसमें क्या है कि बैटरी से चलने वाली पानी की जो मेट्रो नाव है वो सौ यात्रियों को क्या है ले जा सकती है। ये बैटरी से चलने वाली एक नाव है जो अभी केरल में शुरू की गई है और ये मेट्रो है जो सौ यात्रियों को क्या है ले जा सकती है। तो इसकी शुरुआत की गई है अभी केरल में कोच्चि में। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किसने दिल्ली में छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता की है? तो दिल्ली में छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक किसने की है? तो निर्मला सीतारमण ने। किसने? निर्मला सीतारमण ने अभी दिल्ली में छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता की है। मुख्य तथ्य देखो, केंद्रीय वित्त मंत्रालय और कॉर्पोरेट मामलों की वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण ने की अध्यक्षता में क्या है जीएसटी परिषद की छियालीसवीं बैठक नई दिल्ली में हुई है। इसमें हुआ क्या है कि भारत का जो 2022-23 का जो केंद्रीय बजट है वो 1 फरवरी 2022 को अब की बार वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा क्या है पेश किया जाएगा। ये ध्यान रखना कि जो अब की बार वित्त मंत्री द्वारा क्या है जो बजट है वो उनके द्वारा पेश किया जाएगा। जो जो जीएसटी से संबंधित क्या है ये क्वेश्चन है और बजट से भी संबंधित है। अब निर्मला सीतारमण से संबंधित है तो इसमें देखो क्या बात है। निर्मला सीतारमण क्या है सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की 2021 में ये सैंतीस स्थान में पर रहने वाली पहली भारतीय महिला है। कौन है? निर्मला सीतारमण। सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की 2021 में सैंतीसवें स्थान पर रहने वाली भारतीय महिला है और निर्मला सीतारमण भारत की सबसे शक्तिशाली महिला में सबसे प्रथम स्थान पर है। कौन है? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। ये तथ्य मैं आपको साथ साथ लेके चलूंगा ताकि आपको याद रहे। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किसको मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब का रेंडिक अवार्ड 2020 मिला है? तो किसको मिला है? मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब का रेंडिक अवार्ड 2020 मिला है, वो मिला है दानिश सिद्दीकी को। किसको? दानिश सिद्दीकी को भी मरणोपरांत इनको अवार्ड मिला है। मुख्य तथ्य देखो, फोटो जर्नलिस्ट, ये फोटो जर्नलिस्ट है एक दानिश सिद्दीकी सिद्दीकी की जिनकी अफगानिस्तान में एक असाइनमेंट के दौरान मृत्यु होगी। इनको क्या है मरणोपरांत मुंबई प्रेस क्लब द्वारा 2020 के लिए जर्नलिस्ट ऑफ the year के रूप में सम्मानित किया गया है। उन्होंने क्या है सिद्दीकी को खोजी और प्रभावशाली समाचार फोटोग्राफी के अपने स्पेक्ट्रम के लिए क्या इन्हें प्रतिष्ठित पुरस्कार प्रदान किया गया है। इन्हें पुरस्कार क्यों प्रदान किए गए? क्योंकि सबसे ज़्यादा खोजी और प्रभावशाली समाचार फोटोग्राफी की ये थे, इन्हें प्रतिष्ठित पुरस्कार से प्रदान किया गया है। किसको? तो अभी दानिश सिद्दीकी को इनको क्या मरणोपरांत है मुंबई प्रेस क्लब द्वारा इसे अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में कौन मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखेंगे? तो कौन रखेंगे? ये है हमारे देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखेंगे।
मुख्य तथ्य देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेरठ में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखेंगे। मेरठ कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। और अभी हमारे देश के जो प्रधानमंत्री है वो मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की क्या है, आधारशिला रखेंगे। इस विश्वविद्यालय में क्या है, 540 महिला और 540 पुरुष खिलाड़ियों सहित 1080 खिलाड़ियों को प्रशिक्षण देने की क्षमता होगी। टोटल कितने होंगे? 1080 और 540 महिला और 540 पुरुष होंगे और टोटल 1080 जो है खिलाड़ियों को प्रशिक्षण देने की क्षमता होगी। अब पीएम मोदी ने कहाँ कहाँ और क्या क्या उद्घाटन किया है? एक तो उन्होंने सरयू नहर परियोजना का उद्घाटन किया है। कहाँ किया? यूपी में सरयू नहर परियोजना का। एक गंगा एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया है, ये भी उत्तर प्रदेश में किया है। उसके बाद में काशी विश्वनाथ परियोजना का भी उद्घाटन किया है, ये भी उत्तर प्रदेश में किया है। उसके बाद में इन्होंने हिमाचल प्रदेश में भी चार जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किया है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। कहाँ कहाँ किया है? सरयू नहर परियोजना, गंगा एक्सप्रेसवे का उद्घाटन, काशी विश्वनाथ परियोजना और हिमाचल प्रदेश में चार जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किया है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में world CEO winner of the year 2021 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो world CEO winner of the year 2021 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ये किया गया किशोर येदम को। किसको? किशोर येदम को। मुख्य तथ्य देखो, किशोर ये एकदम, किशोर येदम है ये, किशोर है येदम को फेडरल सॉफ्ट सिस्टम के सीईओ है ये, इनको क्या है विनर ऑफ the year 2021 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसको? किशोर येदम को। ये जो फेडरल सॉफ्ट सिस्टम की कंपनी है वो कहाँ है? हैदराबाद में। कहाँ है? हैदराबाद में है जो ये कंपनी है फेडरल सॉफ्ट की। तो इनको क्या है अभी विनर ऑफ the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बेस्ट और किन्हें सम्मानित किया गया है ये देखो, अभी अनिल प्रकाश जोशी को क्या है 2021 के लिए मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये मैंने आपको बता दिया कि Mother Teresa memorial award Anil Prakash Joshi को दिया गया है और विरल देसाई को दिया गया है global environment and climate action citizen award इन्हें दिया गया है। किसको? विरल देसाई को। ये दो अवार्ड है, ये आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन था कि किस देश ने दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा जापान ने। जापान ने अभी दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन पेश किया है। लगभग विद्यार्थियों का कमेंट में जवाब सही था और सारे विद्यार्थी जवाब कमेंट में दिया करो। अब कल के लिए क्वेश्चन देखो कि हाल ही में आठवीं बार अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप 2021 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और पाकिस्तान। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो सारे विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में जवाब दिया करो ताकि मेरे पता चल सके कितने विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कितने के साथ हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं। आगे राज, आने वाली राजस्थान पुलिस के लिए कौन ज़्यादा इसके लिए तैयारी कर रहे हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध हो रही है। और डेली शाम को साढ़े सात बजे राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल राजस्थान की हिस्ट्री मैंने स्टार्ट कर दी है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कल दो वीडियो मैंने उपलब्ध करवा दिए और आज आपके लिए आएगा राजस्थान की जनजातीय आंदोलन के लिए आप पढ़ के आना। तो साढ़े सात बजे आपको क्लास मिलेगी। तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind Jai Bharat.